ब्लू वेल्स हमारी प्रिस्वी के सबसे बड़े क्रीचर्स में से एक हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये पानी के अंदर ही नहीं बलकि पानी के बाहर भी हमारे लिए खतरनाग होती हैं दरसल जब वेल्स डेड हो जाती हैं तो इनकी बॉडी तटके किनारे आ जाती है और पानी से बाहर होने के कारण या डिकम्पोज होना शुरू हो जाती है जिसकी वज़ा से इनकी बॉडी में मीथेन और कारबन डायोकसाइड गैस बनने लगती है वैसे तो या गैसे अन जानवरों के मरने पर भी बनती है लेकिन वेल का सरीर बढ़ा होता है जिसके कारण या गैसे भी अधिक मात्रा में बनती है इनके सरीर पर मोटी परते भी होती है जिसकी वज़े से ये गैसे आसानी से नहीं निकल पाती और फिर जिसके कारण गैसों का दबाव बढ़ता जाता है और अंत में इनका सरीर फट जाता है इसलिए हमेशा यह सला दी जाती है कि इम्रत वेल से दूर रहना चाहिए ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें